नमस्कार दोस्तों, मैं नवीन राय, प्रोफेशनल ट्रेनर और बिजनेस गुरु, आप सभी का स्वागत करता हूं Knowledge Sathi पर। और एंटरप्रेन्योर्स, इन्वेस्टर्स, जो भी आईपीओ बनाना चाहते हैं, स्टार्टअप कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, सबके लिए हमने इंजीनियर्स टॉक खोल दिया है। यहां पर सारी वीडियोस मिल जाएंगी आपको, किस तरह से क्या होता है fundraising, crypto investment, BSE, NSE, सब कुछ सब कुछ सब कुछ मिलेगा आपको यहां पर। आज हम बात करेंगे Fundraising के बारे में। जो आज का वीडियो है थोड़ा सा एक्सपर्ट मोड वाला है, थोड़ी गहराई से बातें बताऊंगा, ध्यान से सुनिएगा। सबसे पहले देखिए 8-10 प्रोसेस होते हैं, आप ध्यान से समझिएगा। सबसे पहला प्रोसेस क्या होता है? सबसे पहला होता है कंपनी का लीगल। लीगल मतलब आप कंपनी के कागजात ठीक कर लीजिए, मतलब जैसे प्रोपराइटर फर्म है, एलएलपी फर्म है, मतलब लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनर फर्म जो होती है ना, इन कंपनीज पर, इन इस तरीके की फर्म्स पर आपको फंडिंग नहीं मिल सकती, मिल ही नहीं सकती, ये एलिजिबल ही नहीं है। मतलब नाम से ही समझ आ जाएगी कंपनी बहुत छोटी है, प्लान्स नहीं होंगे इनके पास। इसके बाद आता है private limited firms. Private limited firms को फंडिंग मिल जाती है और उनको फंडिंग देते हैं हमारे वीसीज, venture capitalist, Sequoia Matrix, SL वगैरह। आप गूगल करेंगे बहुत लोग मिल जाएंगे आपको। अब अगर आपको आईपीओ करना है, आप वीसी से फंडिंग ले चुके हो और आप अपना आईपीओ खोलने वाले हो, तो जितनी भी कंपनीज ऐसे करती हैं तो वो पब्लिक लिमिटेड फर्म खोलती हैं अपनी। जैसे प्राइवेट लिमिटेड होता है ना, वैसे पब्लिक लिमिटेड हो जाता है जब आईपीओ खोलते हैं तो फिर उनको आईपीओ में Fundraising कर सकते हैं वो, और फिर उनका आईपीओ ओपन हो जाता है। तो ये दो तीन चीजें हैं, ध्यान से समझिएगा। देखिए एक बार फिर से रिपीट कर देता हूं, एलएलपी पर और प्रोपराइटर पर फंडिंग नहीं मिलेगी, प्राइवेट लिमिटेड पर फंडिंग मिलेगी तो वो वीसी देगा, और पब्लिक लिमिटेड करना पड़ेगा अगर आपको आईपीओ खोलना है तो। अगला पॉइंट है मार्केट रिसर्च। थोड़ा सा ना रिसर्च करके जाना, कागजों पे आंकड़े लेके जाना, मार्केट रीच क्या है आपके प्रोडक्ट की, इंडिया में चलेगा, स्टेट में चलेगा, नॉर्थ इंडिया में चलेगा, साउथ इंडिया में चलेगा, डिपेंड्स ऑन द प्रोडक्ट. तो आपको रीच जो है अपनी प्रोडक्ट की वो लेके जानी है, और कागज पर उसके जो मतलब रियलिटी है, जो सेल्स है आपके प्रोडक्ट की, वो आपको आंकड़ों में लेके जानी है, रियलिटी लेके जानी है। वहां पे बड़बोली बातें नहीं करनी वीसी के सामने, क्योंकि वो पकड़ता है, हर चीज पकड़ता है। दूसरा पकड़िए आप मार्केट साइज, कि भाई हमारे पास ये प्रोडक्ट है, ऑनलाइन बिकेगा तो इतना बिकेगा, ऑफलाइन बिकेगा तो इतना बिकेगा, डिस्ट्रीब्यूटर होंगे तो इतना बिकेगा। मार्केट साइज कैप्चर कितना करते हैं आप, प्रॉब्लम सॉल्विंग है आपका प्रोडक्ट या नहीं है, नंबर ऑफ कस्टमर्स कितने हैं मार्केट में हमारे प्रोडक्ट से जो हमने बना के रख लिया है, वो हम रेलेवेंट क्राउड को हिट कैसे करेंगे, उसकी प्लानिंग क्या है, नंबर ऑफ कस्टमर थोड़े हैं, ज्यादा हैं, कम है, कितने हैं, यहां पर भी आपको जज किया जा सकता है वीसी द्वारा। प्रॉब्लम सॉल्विंग तो आपका आइडिया होना ही चाहिए, इंप्लीमेंट भी करोगे, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए ऐसा एक लाइव एग्जाम्पल लेके जाना, एक नहीं बल्कि हजारों लाइव एग्जाम्पल लेके जाना, क्योंकि आपसे आपका जो इन्वेस्टर होगा ना, जो आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करेगा, आपसे बात करेगा रेवेन्यू, आरओआई और प्रॉफिट। रेवेन्यू, आरओआई और प्रॉफिट, ये तीन ऐसे मंत्र हैं जो रात में बोल के सोता है और सुबह बोलते हुए ही जगता है। रेवेन्यू कितना है कंपनी का, अब तक का रेवेन्यू कितना है। अगर आप वीसी से बात कर रहे हो तो रकम मोटी होनी चाहिए। रेवेन्यू कितना है, आरओआई कितना आ जाता है, खर्चा तो आप बहुत कर लेते हो, खर्चा तो कोई भी कर लेगा, आरओआई कितना है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट क्या है, जरा लिख के दीजिए अपनी, आप पूरी बैलेंस शीट लाइए, मैं देखना चाहूंगा। इन्वेस्टर इस तरीके से बात करता है, प्रॉफिट मार्जिन कितने हैं, आंकड़ों में कितने हैं, रकम कितनी बची और परसेंटेज में कितना है। 10, 12, 15% होना ही होना चाहिए, वरना काम खराब हो जाएगा। और आपको अपने माइंड में क्लैरिटी लेके जाना पड़ेगा कि विजन, फ्यूचर प्लान, स्टाफ और टेक्नोलॉजी, इन चार चीजों को आपको अपने दिमाग में भरना, भरना पड़ेगा। विजन, फ्यूचर प्लान, स्टाफ और टेक्नोलॉजी। पैसा मिलने के बाद इन चीजों में मैं इन्वेस्ट करूंगा, आप ये बताएंगे वहां पर। आप बड़बोली बातें, प्री प्लान्ड, अनप्लान्ड कुछ करके मत जाना, आप जितनी भी चीजें लेके जाना, आंकड़ों में लेके जाना, फाइल बना के लेके जाना, क्योंकि क्या होता है, आपने उनको बता तो दिया मुंह से, वो वेरीफाई भी करते हैं, वो वेरीफाई भी करते हैं, उनके पास डेडिकेटेड टीम्स होती हैं इन सब चीजों के लिए। इतना पैसा लेके बैठे हैं, बांटने के लिए नहीं बैठे हैं। और एक एडवाइस है आपके लिए, एक सीए हायर कर लीजिए, एक सीए हायर कर लीजिए शुरुआती, शुरुआत के लिए आपको बहुत हेल्प हो जाएगी उससे। आधे काम आपके वो आरओआई, रेवेन्यू, प्रॉफिट, ये वाला जो जितना भी ये जो पूरा जो, अ, एरिया ऑफ इंटरेस्ट है वीसी का, एरिया ऑफ इंटरेस्ट तो यही है, तो वो मैनेज कर देगा वो आपके लिए बहुत अच्छे से, और आपको सीए से बहुत मदद मिल जाएगी। अब चलते हैं अगले टॉपिक पर, बजट शीट। बजट शीट एक ऐसी चीज है जो बैठाएगा आपसे वीसी आपका, और तुरंत तार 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 सवाल पूछना शुरू कर देगा कि भाई आप 200 करोड़ की इन्वेस्टमेंट आप हमसे मांग रहे हो, कैसे यूज करोगे इसे, कहां कहां यूज करोगे, अपने लिए तो यूज नहीं करोगे। देखिए मैं आपको एक कहानी सुनाता हूं। एक बहुत बड़े वीसी थे, बहुत बड़े इन्वेस्टर थे, तो उनके पास दो लोग आए थे, तो उन्होंने एक जो जिनको फंडिंग चाहिए थी उनको 5 स्टार बुला लिया था कि आइए हम, अ, लंच पे मिलते हैं, कुछ खाते हैं पीते हैं और बातें करते हैं। तो वो आ गए भाई, शाम हो रही थी, तो उन्होंने जो इन्वेस्टर थे उन्होंने ऑफर कर दिया कि would you like to have something, आप कुछ लिकर वगैरह लेंगे। तो उन्होंने बोला कि भाई मैं तो, अ, सिंगल मॉल्ट विस्की ही पीता हूं, मतलब उन्होंने वाइन पूछी तो उन्होंने अपना ब्रांड बता दिया कि मैं सिंगल मॉल्ट विस्की ही पीता हूं और, अ, क्या कहते हैं 12 ईयर्स वाली नॉर्मल प्लेन नहीं पीता, मैं तो 18 ईयर्स वाली पीता हूं, और महंगा वाला उन्होंने ब्रांड बता दिया। तो इन्वेस्टर ने सोचा कि यार ये तो बड़े ठाट शौकीन वाला आदमी है, इसको अगर मैंने 200 करोड़ दे दिया तो ये तो अपने लिए सबसे पहले बड़ी गाड़ी खरीदेगा, घर खरीद लेगा, है ना, इसके शौक बड़े लंबे चौड़े हैं, बैंकॉक चला जाएगा, मलेशिया चला जाएगा, थाईलैंड चला जाएगा, ये तो मुझे थोड़ा सा अजीब आदमी लगा, है ना। ज्यादा शौक मत दिखाइए आप इन्वेस्टर के सामने। उसको इन्वेस्टर को उस समय बस यही लगा कि जैसे ही मैंने इसे 200 करोड़ दिए, ये एक बंगला एक जगुआर और बिजनेस ट्रिप के नाम पर विदेश घूम घूम के आएगा और कुछ नहीं करेगा, महंगी महंगी शराबें पिएगा। एक बंदे से वो नेक्स्ट दिन मिला, वो बेचारा 1200 किलोमीटर, दो ट्रांसपोर्ट यूज किए, पहले ट्रेन से आया फिर बस से आया, बस में सोया 8-10 घंटा, उसके बाद 5 स्टार में उनसे मिलने के लिए आया। चेहरे पे थोड़ी उदासी सी, चेहरा उतरा हुआ था, थका हुआ बहुत था। तो जब वो पूछा उससे कि आप कुछ खाएंगे, तो उन्होंने बोला नहीं सर मैं खा के आया हूं। आप कुछ ड्रिंक्स वगैरह लेते हैं? नहीं सर अभी बिल्कुल समय नहीं है और मतलब मेरे को जल्द से जल्द अपने काम पर जाना है, मैं आपसे बहुत ज़रूरी मिलने के लिए आया हूं, मेरे पास 2 ही दिन का समय है। तो इन्वेस्टर को क्या लगा ना कि यार ये बंदा मेहनती है, ये बंदा टाइम मैनेज कर रहा है। पूछा कि आप सो सोओगे कब, आप सो जाइए आज यहाँ पे रुक जाइए। नहीं सर मैं बस में सो लूंगा, मुझे रात भर मैं ट्रैवल कर लूंगा, बस में नींद आई जाएगी, मैं सो जाऊंगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं यहाँ पे 5 स्टार में कमरा लेके रहूंगा, मेरे एक्सपेंसेस बढ़ जाते हैं। तो इन चीज़ों से आप इन्वेस्टर को बहुत ज़्यादा अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हो। क्या करेंगे आप? मैन पावर लाएंगे। मैन पावर लाएंगे तो अच्छी मैन पावर लाएंगे, फंडिंग आपको जब मिलेगी तो मैन पावर लाऊंगा, आप बोलेंगे आप मुझे पैसा देंगे ना तो आपका पैसा मैं बहुत अच्छे से वाइसली यूज करूंगा, इसको हवा में नहीं उड़ा दूंगा सर, अच्छी मैन पावर लाऊंगा, ऐसे लोग लाऊंगा जो कम से कम एक बंदा 1.5 लोगों का काम कर सके, 10 लोग हायर करूंगा तो 15 लोगों का काम हो जाए। इस तरीके की मैन पावर मैं हायर करना चाहता हूं। इंटरव्यू is the key, ये मैंने सुना है, ये मैं समझूंगा और इसी चीज को इंप्लीमेंट करते हुए मैन पावर लाऊंगा सर आपके पैसों से। ट्रेन ऐसा कर दूंगा कि एक बंदा 1.7 लोगों का काम करे, इतनी ट्रेनिंग मैं उनको कराऊंगा, इतनी अच्छी ट्रेनिंग मॉड्यूल्स मैं उनको देना चाहता हूं, इतने अच्छे ट्रेनर्स मैं लाना चाहता हूं। और सर लीगल एक्सपेंसेस जो होते हैं वो तो सर प्रायोरिटी है, सबसे पहले वही करूंगा, कम से कम दामों में करूंगा, आपका पैसा व्यर्थ नहीं वेस्ट करूंगा, अपने ऊपर तो बिल्कुल नहीं लगाऊंगा, मार्केटिंग पे पैसा लगाऊंगा सर, जो दिखता है वो बिकता है, मार्केटिंग में पैसा लगाऊंगा। जब इतनी टीम हो जाएगी तो सर मुझे एचआर डिपार्टमेंट की जरूरत पड़ेगी, वो सर मेरी बेसिक नीड बन चुकी है सर, वो तो मुझे चाहिए ही चाहिए। तो बस ये 5-7 चीजें हैं जिनके साथ मैं शुरू करने वाला हूं, जरूरत पड़ेगी तो मैं आपके पास दोबारा आऊंगा, ग्रोथ लेके आऊंगा, आंकड़े लेके आऊंगा, ग्राफ्स लेके आऊंगा, फिर आपको और इन्वेस्टमेंट करना हो तो आप कर देना सर, क्योंकि एक बार आपने अगर अपनी कंपनी के लिए फंडिंग ले ली तो फंडिंग रुकती नहीं है। पैसा तो कंपनी को चाहिए ही होता है, चाहिए ही होता है। कंपनी का पेट जो होता है खाली कुएं की तरह होता है, उसे आपको भरना ही पड़ेगा। एक बार फंडिंग लेके उससे आपका काम होगा नहीं। तो इस तरह से आप अपने आप को प्रेजेंट कीजिए अपने वीसी के सामने, तब आपका इंप्रेशन अच्छा पड़ेगा। ये सारी साइकोलॉजिकल चीजें हैं, टेक्निकल चीजें क्या हैं मैं वीडियो में आपको आगे बताता हूं। अगला पॉइंट है आइडेंटिफाई करेक्ट इन्वेस्टर। वीसी को भी आइडेंटिफाई करना जरूरी है। एक रियल एग्जांपल मैं आपको देता हूं, ये मार्केट में हुआ है। एक फार्मा कंपनी खुल के आई और उनको इन्वेस्टर नहीं मिल रहा। मतलब इतनी इंटेलिजेंट टीम थी उनके पास, एक बंदा टेक्नोलॉजी के लिए डेडिकेटेड था, एक बंदा मार्केटिंग के लिए डेडिकेटेड था, एक क्लैरिटी ऑफिसर ऑफिसर था उसके अंदर जो सिर्फ आगे का बस रास्ता साफ करता था, विजन अच्छा देता था। इतनी अच्छी टीम थी, फिर भी उनको फंडिंग नहीं मिल रही थी, सब कुछ बहुत अच्छा था। तब ये रियल ये रियल इंसिडेंट है। तब उन्हें किसी ने बताया कि आप मार्केट रिसर्च कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, आप अपने इन्वेस्टर पर रिसर्च कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। तो बोला यार इन्वेस्टर पर रिसर्च कैसे होती है सर, वो तो इन्वेस्टिंग कंपनी है, रिसर्च क्या करनी है, हम तो एक एक करके सबके पास जा रहे हैं। तब बोला नहीं, कुछ कंपनीज ऐसी हैं कुछ इन्वेस्टिंग कंपनी एंजल्स, कुछ वीसीज ऐसे हैं जो डेडिकेटेड एरिया में ही इन्वेस्ट करना पसंद करते हैं। जैसे मान लीजिए एक एबीसी कंपनी है जो वीसी है, वो कंस्ट्रक्शन में ही इन्वेस्ट करना पसंद करती है, वो फार्मा में नहीं करती। कुछ हैं जो सिर्फ आईटी टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट करना पसंद करना चाहते हैं। कुछ हैं जो लोग स्टार्टअप्स छोटे-छोटे होते हैं उनको सीड फंडिंग देना चाहते हैं। और आप तो फार्मा कंपनी हो भाई, आप फार्मा कंपनी होते हुए आप कंस्ट्रक्शन कंपनी में जो कंपनी इंटरेस्टेड है उनसे फंडिंग मांगोगे तो आपको पैसा कैसे मिलेगा? तो आप जिससे पैसा मांगने जा रहे हो उसके बारे में रिसर्च करो। आप ये रिसर्च करो कि कौन सी ऐसी कंपनीज हैं जो फार्मा में, आपकी फार्मा की कंपनी है ना, फार्मा में इन्वेस्ट करना पसंद करती हैं। थर्टी परसेंट काम आपका वहीं हो जाएगा। इंटरेस्टेड इन्वेस्टर के पास जाओगे तो आधा काम हो जाता है, उसके बाद आपकी पिच और आपका टैलेंट काम करता है। आप समझ रहे हैं, ये रियल इंसिडेंस है। अब बात करते हैं पिच डेक की। पिच डेक क्या होता है? जब आपके सामने आपका वीसी बैठा होता है और आप कंपनी के आंकड़े लेके एक फाइल में, फाइल में मेंटेन करके जाइएगा, दिमाग में रखेंगे सब भूल जाएंगे, फंडिंग नहीं मिल पाएगी। पिच डेक समझिए, पिच का मतलब बोलना, डेक का मतलब प्रेजेंटेशन, ये दो चीजें हैं। प्रेजेंटेशन को बोलना आना चाहिए। पैसा आपसे आपका वीसी पूछेगा कितना चाहिए, क्यों चाहिए, कितना खर्च करोगे, इन तीनों सवाल के जवाब मुंह पे रटे हुए होने चाहिए, प्लान होना चाहिए प्रॉपर। आप ऐसी हवा में ती, तीर अंदाज मत बन जाइएगा, ठीक है। उसके बाद आप बताइए आरओआई, वही पूछेगा आपसे, क्या भाई, हाँ भाई बताइए क्या है आरओआई, बताइए आपकी कंपनी की अब तक की। इसी तरीके से पूछेगा, कड़क होके पूछेगा, ताकि आपका, आपका विश्वास देखेगा ना वो, आप टूट तो नहीं जाते। आरओआई बताइए भाई आपकी कंपनी की कितनी है, आप चुप हो गए, ऐसे थोड़ी होता है। कंज्यूमर एक्सपेंशन प्लान क्या है आपके पास? आपके पास अब तक जितने कंज्यूमर हैं, ठीक है, अब तक आपने एंजल इन्वेस्टर से फंडिंग लेते रहे, वीसी के सामने आप बैठे हैं, आपकी जितनी सेल्स अब तक है वो इनफ नहीं है कि हम आपको 500 करोड़ दे दें, दैट इज नॉट इनफ. फिर भी हम अगर देने की सोचें 200-300 करोड़, अगर हम बीच में कहीं मामला सेटल कर लेते हैं, तो आपके कंज्यूमर एक्सपेंशन प्लान क्या है वो आप लेकर के लिख के जाएंगे। टिल नाउ कंपनी का प्रीव्यू, सर अब तक हमारी ये सेल्स है, इतनी टीम से इतनी टीम पर आ गए, अपनी टीम को इंट्रोड्यूस कीजिए सर, 4 को फाउंडर्स की टीम है, मैं क्लैरिटी ऑफिसर हूं, मैं सिर्फ क्लैरिटी देता हूं, ये मेरा डेडिकेटेड बंदा है, ये सिर्फ और सिर्फ मार्केटिंग के लिए 8 लोग इसकी टीम में है, ये मेरा बंदा है, ये सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलॉजी देखता है, सॉफ्टवेयर देखता है, आउटडेटेड तो नहीं है, सिस्टम देखता है, आउटडेटेड तो नहीं है, हम उसको कंटिन्यू इंप्रूव करते, करते हैं because that is the core need of our company. इसलिए मैं आपसे फंडिंग मांग रहा हूं, इतने पैसे नहीं मांग रहा हूं। और हां, रियलिस्टिक नंबर दीजिएगा। मान लीजिए आपको फंडिंग चाहिए 5 करोड़ की, आपने उनसे बोल दिया 1 करोड़ दे दो सर। अब 1 करोड़ के हिसाब से तो आपने बहुत मेहनत कर ली, उसने आपको 1 करोड़ दे भी दिया, आप फंस जाओगे, आपके घोड़े खुल जाएंगे, भाग भाग के थक जाओगे, लेकिन उसको प्रॉफिट नहीं दे पाओगे 1 करोड़ पे। आप समझ रहे हो, 5 करोड़ है तो ना 10 मांगने हैं ना 2 मांगने हैं, 2 बहुत कम हो जाएंगे, 10 डबल हो जाएगा।
प्रॉफिट ज्यादा देना पड़ जाएगा। जो एक्चुअल में नीड है जितने पैसे की, उतना पैसा आप मांगिए, ज्यादा मत मांगिए ना कम मांगिए, क्योंकि कई बार देखा गया है वहां पर होते हैं तो सोचते हैं यार थोड़ा कम बोल दूं शायद मिल जाए पैसा, उम्मीद तो होती नहीं है पैसा मिलने की, इतने अनकॉन्फिडेंट जाते हैं, इतने अनकॉम्पिटेंट होके जाते हैं वहां पर, उम्मीद नहीं होती तो कम पैसा बोल देते हैं। ऐसे थोड़ी होता है, जो रियलिटी है वो आप दिखाइए, पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा वो बात की बात है, पैसा मिलेगा नहीं मिलेगा वो वाकई में बात की बात है। आप अपनी कंपनी का एक्चुअल मॉडल, बिजनेस मॉडल बताइए, ये हमारा रेवेन्यू मॉडल है सर, 11% कमा रहे हैं, 15 करने की कोशिश है, आप 5 करोड़ दे दीजिए, क्या दिक्कत है? इस तरीके से आप उनसे बात कीजिए। कॉन्फिडेंस इज द की. आप, आप इन्वेस्टर के पास जाएंगे तो आप हवाई बातें नहीं कर सकते, हर चीज उसको पेपर पे चाहिए होती है। आप कई बार देखा गया है ऐसे शर्ट ऊपर करके पहुंच गए और बैठ गए वीसी के सामने, आधे नंबर वहीं कट जाते हैं भाई साहब, आधे नंबर वहीं कट जाते हैं। तो ध्यान रखिए आपको क्या-क्या चीजें उसके पास लेकर के जानी है। अब आपको यहां तक जितना भी आपने किया, आपको वीसी से फंडिंग मिल गई। फंडिंग मिलने के बाद टर्म शीट बनती है। टर्म शीट ज्यादा नहीं, 5 7 10 पन्नों की होती है। टर्म्स डिसाइड हो जाते हैं कि भाई आपकी क्या टर्म्स, मतलब टर्म्स एंड कंडीशंस ही आप समझ लीजिए कि उसमें क्या होता है कि दोनों वीसी का और कंपनी होल्डर का, जो इधर फाउंडर है, दोनों के राइट्स डिसाइड होते हैं कि ये मेरा हक है, ये मेरा हक है। कोई बहुत बड़ी पेपर ड्रिल नहीं होती है, पेपर ड्रिल बाद में होती है, ये बहुत बड़ी पेपर ड्रिल नहीं होती है। यहां पर राइट्स डिसाइड हो जाते हैं। वीसी पूछता है भाई मेरा पैसा कब तक वापस कर दोगे, तो वो एक रफली डेट दे सकते हो आप, 10 साल, 12 साल, 5 साल, 6 साल, 2 साल, जैसा भी आपका बिजनेस है या जैसा भी आपको लगता है, आप अगर बिजनेस रन कर रहे हैं। उसके बाद होता है शेयर डिविडेंड। शेयर डिविडेंड में सर 4 को फाउंडर्स तो हम हैं ही 25-25% के, तो हमने सोचा है कि अब हम 5 हो जाएं, हम अपना सब में 5-5 कम कर देते हैं, 20% हम आपको दे देंगे। तो ये पहले चीजें डिसाइड हो जाती हैं, बट यहाँ पे ऑन पेपर होता है तो उस चीज को अग्री कर लिया जाता है, इस पर ज्यादा बहसबाजी नहीं होती। शेयर डिविडेंड यहाँ पर डिसाइड हो जाता है। टर्म शीट बन गई, शेयर डिविडेंड हो गया, everything was happened, very good. इसके बाद आता है ट्रस्ट अंडर द डाउट. ये जो हिस्सा है ना पूरे प्रोसेस का, ये बड़ा दिलचस्प किस्सा है। देखिए जब आप किसी रिलेशनशिप में आते हैं ना, किसी लड़की के साथ या कोई लड़की किसी लड़के के साथ, तो बहुत से ऐसे सवाल होते हैं जो वो उससे पहले ही पूछ लेती है या पूछ लेता है। और कई बार क्या होता है, हम इंक्वायरी भी करवा लेते हैं भाई उसके फ्रेंड से, उसके दोस्त से इंक्वायरी करा लेते हैं, भाई ऐसा तो नहीं है, वैसा तो नहीं है। सेम यही होता है। ट्रस्ट अंडर द डाउट का मतलब यह है कि वो आपको बताए बिना आपकी कंपनी की इंक्वायरी करेगा। कौन? वीसी। वीसी करेगा ये सब कुछ, आपको बताए बिना आपकी कंपनी की इंक्वायरी कर लेगा, अपने कमरे में बैठे बैठे दो लोग छोड़ देगा और बाकी अपना नेटवर्क का इस्तेमाल करेगा। आपके लाइफस्टाइल को देखेगा वो कि आपका लाइफस्टाइल क्या है, कौन सी गाड़ी से आते हो, है ना, आप कितने बजे आते हो आप अपने ऑफिस में, कितने बजे निकल रहे हो, निकल के जाते कहाँ हो, कितने बजे तक घर पहुंचते हो, ये सब चीजें, ये सब चीजें नोट होती हैं जब आप एक बार फंडिंग ले लेते हैं तो। ऑफिस टाइमिंग देखेगा आपकी, आप कितने बजे आ रहे हो, कितने बजे जा रहे हो, सब चीज़ देखेगा, कपड़े देखेगा, जूते देखेगा, आपकी गाड़ी देखेगा, आपका घर देखेगा, देखेगा कि कुछ चेंजेस तो नहीं हो रहे जो पैसों से चेंजेस हो सकते हैं किसी की लाइफस्टाइल में, वो सब चीज़ें देखेगा। उसके अलावा देखेगा वो आपके ग्राउंड मार्जिन्स, आपकी ग्रोथ मार्जिन्स, कि ग्रोथ हो भी रही है कि नहीं हो रही है। फंडिंग मैंने दे दी, छह महीना हो गया, ग्रोथ हो रही है या नहीं हो रही है, इसको वो आपको बिना बताए देगा। हालांकि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको हर महीने रिपोर्टिंग और एमआईएस देने की, लेकिन वो भी from the other way round हाथ घुमा के कान पकड़ेगा और आपकी ग्रोथ और आपके मार्जिन्स पर लगातार आपको बताए बिना नजर रखा रहेगा। लीगल एंड बैंकिंग, बैंकिंग देखेगा कि भैया कोई बहुत लंबे चौड़े उधार तो नहीं है, अब तो नहीं ले लिया कोई लंबा चौड़ा उधार, पहले तो चलो सब कुछ ठीक था, अब तो नहीं ले लिया। लीगल देखेगा कि आपके ऊपर कोई केस तो नहीं हो रखा, कंपनी के ऊपर कोई केस तो नहीं हो रखा। ये सारे काम वीसी आपको बिना बताए आपके साथ कर देगा, आपको पता नहीं चलेगा। ये ऐसा एक प्रोसेस है जो trust under the doubt, trust under the doubt इसको बोला जाता है। अब आ गया शेयर होल्डर एग्रीमेंट। पहले टर्म शीट बन गई थी, पांच सात पन्नों की होती है वो। शेयर होल्डर एग्रीमेंट जो होता है इसमें आप भी कुछ नहीं कर सकते, उनकी भी एक सीए और उनके जो लॉयर्स होते हैं उनकी टीम होती है, आपके पास भी वो टीम होनी चाहिए या आप हायर कर लीजिए अपने सीए को, आपके पास एक टीम होनी चाहिए, क्योंकि ये पेपर ड्रिल जो होती है ना ये बहुत गहरी होती है, 500, 700, 800 पन्ने तक के इसके अंदर टर्म्स एंड कंडीशंस और बहुत सी शर्तें लिखी होती हैं जो मुंह जबानी ना आपको याद होंगी ना मुझे। ये एक प्रोसेस होता है, एक फॉर्मेट ही होता है, लेकिन वो आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए समय निकाल करके। और ये बहुत लंबी और तगड़ी पेपर ड्रिल होती है जहां पर हर चीज़ डिसाइड हो जाती है। अब ये जो है ये है लास्ट पॉइंट, क्या है? Investor relation. इन्वेस्टर रिलेशन, आपका इन्वेस्टर ने आपको पैसा दे दिया, धंधा चलना शुरू हो गया, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। अब इन्वेस्टर से मुंह मत मोड़ लेना, बात करते रहना। आपको बिल्ट रिलेशनशिप एक टेक्निक होती है, सेल हो जाने के बाद भी कस्टमर को यह कहना कि सर कोई भी जरूरत हो मैं खड़ा हूं यहां पर। इसी तरह से आपको अपने इन्वेस्टर से बात करनी है, सर कोई भी दिक्कत हो आप मुझे बताना, कुछ अगर रिपोर्ट विपोर्ट ना मिल रही हो आप सीधे मुझे फोन कर देना, मैं सीईओ हूं कंपनी का, मैं आपको इकट्ठा निकाल के दे दूंगा। बिल्ट रिलेशनशिप क्यों जरूरी है? क्योंकि फंडिंग एक बार हो गई तो बार बार चाहिए होगी। आपने एक प्लान एग्जीक्यूट कर लिया तो हो सकता है अब आपके पास कुछ और प्लान हो, उसके लिए फंडिंग चाहिए हो, उसके लिए फंडिंग पिच करनी हो, तो दोनों का जब भरोसा होगा ना तो इतनी सब चीजें नहीं होंगी। नेक्स्ट टाइम आप बोलोगे सर एक प्रोजेक्ट लेके आया हूं, माल है क्या, प्रोजेक्ट क्या है सर, ये प्रोजेक्ट है, हाँ मेरे पास है, मैं लगाता हूं। इसलिए रिलेशनशिप बिल्ड करना बहुत जरूरी है। देखिए इस वीडियो को उम्मीद करता हूं आपने ध्यान से सुना होगा, देखा होगा। मन में कोई सवाल हो तो मुझसे जरूर पूछना, कमेंट बॉक्स सिर्फ आपके सवालों के लिए ही है। आप चाहें तो लाइक करके मुझे बहुत सारा प्यार दे सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना होने पाए। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।